Hello everyone, welcome to Okul, India के सबसे affordable learning platform में आप सभी लोग का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आईए अपने Certificate Physical and Human Geography by GC Leong के कोर्स को आगे बढ़ाएंगे और हम लोग बात कर रहे हैं चैप्टर नमबर 24 में Cool Temperate Eastern Margin Climate जिसको Laurentian Climate भी बोला जाता है तो ये इस book का second last chapter है इसके बाद सिर्फ एक chapter और बचेगा that is chapter number 25 उसको भी हम लोग आगे करेंगे लेकिन पहले हम बात अगर इस chapter के करें तो इसका जो पिछला part है जिसमें हमने इस chapter को start किया था उसमें हमने ये देखा था कि कहां कहां पर ये पाये जाता है है था है न दिखा दो रीजन में बाev जाता है एक तो नौर्थ अमरीका वाला रीजन है वहाँ पर और दूसरा हमारा जो इसातिक रीजन है वहाँ यह जयन नॉर्फ इन चाइना और नौर्ट जपान वाला रीजन है तो हमने वहाँ पर एक चीज समझी की distribution देखा climate देखा और climate में यह देखा कि यहाँ पर generally क्या होता है कि जो winters है वो काफी ज़ादा cold है है ना वहाँ पर बरफ अगरा पड़ रही है और हमने एक बहुत important चीज जो समझी पिछले lecture में वो यह थी कि इन दोनों जगह पर ही अग फिट जो हमारा नॉर्थ अमेरिकर रीजन वाला रीजन है उसके पास अगर हम बात करें तो वहाँ पर दोनों जगह पर ही क्या हो रहा है कि warm currents और cold currents जो है वह आपस में मिल रहे हैं और वहाँ पर बहुत बढ़िया fishing ground बन रहा है तो यहां से भी हम कुछ economic activities के बारे में समझ सकते हैं अगर सर्दिया बहुत जादा है winters अगर बहुत जादा extreme हो रहे हैं तो फिर कैसा आपको यहां पर vegetation वगरा देखने को यह economic activities देखने को मिल सकती है तो इसी को लेकर हम लोग आज बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा अगर lecture लंबा भी हुआ तो कोई ब Natural vegetation के अगर हम बात करें तो predominant vegetation जो Laurentian type of climate का है that is cool temperate forest हैना cool temperate तो यह है इसलिए cool temperate forest heavy rainfall, warm summers and the damp air from fogs all favor the growth of trees यहां पर क्या-क्या हो रहा है एक तो rainfall ज़्यादा है वो हमने देखा warm summers भी है गर्मी भी ज़ो है वो थोड़ा ज़्यादा पड़ रही है और air कैसी है damp है क्यों क्योंकि fog वगरा हो रहा है तो air damp है काफी ज़्यादा उसमें moisture है तो यह सारी के सारी जो tree को grow करने के लिए favor करती है जनरली अगर हम बात करें तो forest tend to be coniferous north of 50 degree north parallel of latitude जानी कि जो हमारा 50 degree north latitude है उसके उपर अगर हम बात करें तो वहाँ पर हमारे जो forest हैं वो कैसे होंगे coniferous obvious ही बात है ठंडे एलाके हैं तो coniferous trees या coniferous forest होंगे और the increase in the length and severity of the winter excludes forests that are not adaptable to cold conditions है ना क्योंकि यहाँ पर हमने देखा था कि winter जो है they are long long winters है और उनमें severity भी जादा है यानि कि ठंड बगर जादा पढ़ रही है जादा स्नो बगर हो रहा है तो यहाँ पर ऐसे forest नहीं हो सकते हैं जो cold conditions को adapt ना कर पाए अब जैसे coniferous के बारे में तो हमें पता है हमने पिछले chapter में भी बात करी है कि coniferous trees या coniferous forest आपके वहीं पर होंगे जहाँ पर जादा cold conditions तो यहाँ पर यह चीज़ देखने को मिलेगी Asiatic region में हम बात करें जो हमारे Eastern Siberia या Korea वाला region है वहाँ पर coniferous forest are in fact a continuation of the great coniferous belt of the taga जो हमने Siberian taga देखा था पिछले chapter में वहाँ पर भी हमने देखा था कि coniferous forest थे तो यह वाला region भी लगभग क्या है कि उसी का एक continuation है ना वहाँ पर भी coniferous थे यहाँ पर भी coniferous है तो यह मैं पता है कि lumbering has always been a major occupation of this sparsely populated part of the eastern Asia and timber is a leading export item यह वहाँ पर lumbering वगरा की जाती है यह चीज़ हमने पिछले chapter में देखे तो यह तो बहीं से continuation चल रहा है इसके बाद much of the original coniferous forest जैसे की fur, spruce, large they have been cleared as a result of lumbering rather than agriculture मतलब उनको काटा तो गया है forest को clear किया गया है लेकिन lumbering purpose के लिए किया गया है agriculture के लिए नहीं किया गया है क्योंकि agriculture तो देखे विंटर जहां पर इतने जादा होंगे, लंबे होंगे, extreme होंगे तो वहाँ पर agriculture तो बहुत जादा possible वैसे भी नहीं है इसके बाद अगर हम जो नॉर्थ अमरिका वाला region है वहाँ की बात करें तो eastern Canada में along the banks of St. Lawrence river वो Canadian timber और wood pulp industry का क्या है heart है, यानि कि केंद्र है, यह चीज़ भी हमने देखी थी, पिछले chapter में हमने यहीं बात की थी, कि wood pulp वागरा जो है वो Canada वाले region से, USA वाले region से काफी जादा मिलता है, है ना, इसके बाद अगर हम बात करें 50 degree north का जो latitude है उसके south में, तो वहाँ पर conifer forest जो है, वो deciduous forest को क्या करेगा, रास्ता देगा, मतलब वहाँ पर coniferous forest नहीं होंगे, वहाँ पर deciduous forest होंगे, अब उसकी जो main species है, वो आपकी oak, beach, maple, birch, यह principal species यह वहाँ पर पाई जाएंगी, like their counterparts in the western margins, the deciduous forest are fairly open, जो इसका counterpart है, जो eastern margin से अगर हम western margin के तरफ को जाते हैं, तो वहाँ पर हमने देखा था कि deciduous forest है और वो fairly open है, बहुत जादे dense नहीं है, तो यहाँ पर भी ऐसा ही है, long growing season है, 6 महीने से लंबा, और adequate supply है moisture from the maritime sources, encourage the rapid growth of ferns and other temperate undergrowth, हो क्या रहा है, एक तो जो growing season है, वो काफी लंबा है, क्योंकि सर्दियों का season तो growing होगा नहीं, spring season, summer season वो growing season है, और moisture भी हमें maritime sources से, water body से काफी जादा मिल रहा है, इसलिए यहाँ पर undergrowth, ferns या और प्रकार की जो undergrowth है, वो काफी जादा देखने को मिल रही है, उनकी rapid growth है, बहुत जल्दी से बुलो, वो चीज़ जो है, वो पैदा हो जाती है, the occurrence of trees in almost pure stands, हैना, यहाँ पर भी जो trees है, वो pure stands में पाए जा रहे है, pure stands का मतलब आपको पहले ही बताया है, कि mixture of species नहीं है, हना, एक जगे पर आपको generally जो है, एक ही species के बहुत सारे प्रेड़ देखने को मिलेंगे, that is known as pure stands, and the predominance of only a handful of species greatly enhance the commercial value of these forests, हना, और predominance of only a handful of species, मतलब कुछ ही प्रजातिया है, जो बह बहुत सारे प्रेड़ होंगे, तो उससे क्या है, कि इन forest की जो commercial value है, वो बढ़ जाएगी, as a result, they have been extensively filled for the extraction of temperate hardwood, अब इन से क्या निकल रहा है, temperate hardwood निकल रहा है, और उनके लिए इनको कालटा भी जा रहा है, in many parts of Manchuria, Korea, Japan, the forest have made way for plow, forest basically जो है, वो plow के भी use हो रहा है, म दोनों ही उगा रहे है, Canada की अगर हम बात करें, तो वहाँ पर greater reserve of coniferous softwood है, and their overriding importance in industrial uses, the annual production of deciduous hardwood is much less significant, तो Canada वाले region में जनरली जो है, ये deciduous hardwood जो है, वो जनरली नहीं, उसका annual production बहुत कम हो रहा है, क्यों क्योंकि जो coniferous softwood है, और उसकी जो industrial importance है, वो इतनी जादा है कि व आप समझ गए, हम दोनों जगे को साथ साथ compare करके चल रहे है, कि जो हमारा North America region हो रहा है, वहाँ पर क्या हो रहा है, जो हमारा historic region है, वहाँ पर क्या हो रहा है, तो आप इसको एक comparison करके भी ऐसे बढ़ सकते हैं, इसके बाद अगर हम economic development की बात करें, तो lumbering and its associated timber, paper and pulp industries are the most important economic undertaking याना इसके बारे में हम लोग लिखा भी है, देखे, chapter 22 में पढ़ चुके है, डिटेल में, agriculture जो है, वो यहाँ पर काफी less important है, in view of the severity of the winter and its long duration, क्योंकि यहाँ पर winter कैसा है, severe है, मैंने पहले ही बताया कि बहुत जादे snowfall अगरा हो रहा है, और winter काफी लंबा भी है, तो इस मैं अपनी जरूरतों के लिए उगाई जाती है, और वो भी क्यों, क्योंकि थोड़ा बहुत maritime influence है, तो उससे क्या होगा, क्योंकि थोड़ा बहुत moderating effect आएगा, severity of the winters कम होंगी, heavy rainfall हो रहा है, जैसे कि potatoes उगाई जाएंगे यहाँ पर, they thrive over the long areas of the porzolized soils, where hardy, जैसे कि old barley, यह आपके उगाए जा सकते हैं और successfully harvest के जा सकते हैं before the onset of the cold winter, लेकिन बात होई है कि winter आने से पहले पहले आपको इनको harvest करना पड़ेगा, इनकी कटाई करनी पड़ेगी, अगर otherwise winter में यह सारी फसल परवाद हो जाएगी, क्योंकि बहुत जादा सर्दी यहाँ पर पढ़ने वा और फिर ground net हो गया, सिसमे हो गया, rape seed, tongue oil, mulberry यह सब चीज़े भी यहाँ पर produce की जाती हैं, इसके बाद है in the North American region, यानि कि यह तो अभी तक हमने बात करी कहां की, जो होगा राइशाटिक रीजन है उसकी, North American region की बात करेंगे तो वहाँ पर arable farming is not carried out on a sizable scale except in the more favored localities, यानि कि arable farming है या जो आप कह सकते है कि agriculture वगएरा हो रहा है, वो बहुत बड़े स्तरपन नहीं है, वहाँ के जो farmers है, they are engaged in dairy farming, वो लोग dairy farming कर रहे हैं, बहुत जादे cattle वगएरा उनके पास रखे हैं, और वो dairy के जो भी products है, उसकी वो लोग economy में उनका role है, हे cultivation, हे मतलब जो यह भू रहे हैं, the fertile Annapolis Valley in Nova Scotia is the world most renowned region for apples, और fishing is however the most outstanding economic activity of the Laurentian climatic region, तो इसने सारी बात पहले बता दी, उसके बाद यह last line में लिखा है कि यह सारी बात तो ठीक है, लेकिन fishing जो है वो यहाँ की most outstanding activity है, कहां की, पूरे ही Laurentian climatic regions की, मतलब अमेरिका वाले region की और जो हमारा यह इस शल्टिक वाला region है, उसकी भी, तो I hope, यहाँ तक आप बात समझ गए, अब हम क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ फिशिंग की बात करेंगे, क्योंकि हमने देख लिया कि agriculture का यहाँ पर कोई बहुत बड़ा economy में रोल नहीं है, तो fishing की बात करेंगे, और fishing को हम दोनों जग and New England, यहाँ आपको देखें, उपर मैप में दिखाया हुआ है, यह Newfoundland है, ठीक है, इसके बाद यह आपका जो Grand Banks है, यहाँ पर आपको देखें, Nova Scotia दिख रहा है, जो पीछे आपको बताया गया था कि Apple के लिए बहुत बड़िया है, and यहाँ पर आपको New England दिख रहा है, ठ particularly on the Grand Banks of Newfoundland, ठीक है, Grand Bank में आपको ओपर दिखाया है, फिगर में, तो यह one of the largest fishing ground है, यानि कि सबसे जादा fishing जो है, वो यहाँ पर की जाती है, अब ऐसा क्यों होता है, देखें, the reasons for its importance are geographical, ओवियसी बात है, जोग पढ़ रहे हैं, तो geographical importance हम देखेंगे, fish जो है, that feed on minute marine organisms, जि इनको हम लोग collectively क्या बोलते है, plankton, ठीक है, या अपने environment वगरा में पढ़ा है, zooplankton, phytoplankton होता है, वो बहुत ही जादा minute marine organisms होते हैं, बहुत छोटे-छोटे, and which is present in abundance only in shallow waters, adjacent to land masses where sunlight can penetrate through, और यह जो organisms है, यह सिर्फ ऐसी जगे में ही होंगे, होंगे बहुत जारा मात्रा में, abundance में होंगे, लेकिन सिर्फ ऐसी जगे पर ही होंगे, जहाँ पर land mass के adjacent में, यानि कि land mass के बगल में shallow waters होंगे, यानि कि पानी बहुत जादा गहरा नहीं होगा, और उससे फाइदा क्या होगा, अगर पानी shallow है, बहुत जादा गहरा नहीं है, तो sunlight उसके थूरू penetrate कर सकती है, तो वहाँ पर इस तरीके के जो भी organisms है, जो भी planton वगरा है, वो वहाँ पर survive कर सकते हैं, दूसरी बात ये भी है कि वहाँ का continental shelf है, वो gentle sloping है, उसका slope बहुत जादा नहीं है, और 600 feet की गहराई है, and which is stressed for over 200 miles south east of Newfoundland, और Newfoundland से लगबग 200 miles तक वो जो है आपका लाए करता है, क्या जो continental shelf है, वो, तो आप समझ सकते हैं कि बहुत जादा वहाँ पर एकदम से गहरा नहीं होगा, end of the coast of maritime provinces and the new land container, rich collection of microscopic plankton, तो यहाँ पर आपको यह चीज़ दिख रही है, maritime provinces, आपको यहाँ पर दिख जाएगी, this is your maritime provinces, यह आपका newfoundland हो गया, इसका जो grand bank है, वो मैं आप न्यू इंग्लेंड दिख रहा है, तो इन सब के आसपास क्या होगा, कि जो continental shelf है, वो बहुत जादा deep नहीं है, gentle sloping है, तो वहाँ पर काफी सारे मात्रा में, plantons वगरा जो है, वो आपको देखने को मिल जाएंगे, इसके बाद यहाँ पर fish of all types, हर प्रकार की और हर size की fish जो ह है, वो यहाँ पर feed और breed करती है, and support a thriving fishing industry not only in Canada and USA, but also in countries like Norway, France, Britain, Portugal, Denmark, Russia and Japan, who send fishing fleets to the grand banks, यानि कि यहाँ पर इतनी जादा fishing होती है, या इतनी जादा मचलिया पाई जाती है, कि सिर्फ और सिर्फ Canada और USA की ही fishing industry यहाँ पर निरभर नहीं है, बलकि और जगे की fishing industry जो है, वो यहाँ पर देखे, Japan का नाम भी दिया गया है, यहना आभी मैं आपको आगे मताऊँगा इसके importance क्या है, यह नाम यहाँ पर क्यों दिया गया है, हलाकि हम लोग जपान को अलक्सर discuss करेंगे, लेकिन फिर भी यह नाम यहाँ पर दिया गया है, तो इसको अब झान रखेगा, इसके बाद क्या लिखा है? As less as 1% of newfoundland is cultivated, fishing provides employment for almost the entire population. यानि कि यहाँ पर जो farming है, जो agriculture है, वो कितनी कम है? सिर्फ 1% से भी कम जमीन यहाँ की जो है, वो under cultivation है. और इसलिए fishing जो है, वो सभी को क्या कर रहा है? Employment या रोजगार प्रोवाइड कर रहा है. यानि कि यह सिर्फ और सिर्फ newfoundland के लिए ही एक wealth का, एक पैसे का एक मुख्य स्रोथ है, ऐसा नहीं है. बलकि यह सारे के सारे maritime provinces के लिए एक major export का का काम करता है. यानि कि सब जगे से क्या होगा? कि बहुत ज़ादा मात्रा में जो fishes वगना है, वो export की जाएंगी. तब ही तो यह ऊपर जितने भी नाम दिये गए है, यह तभी सारी के सारी जो fishing industry है, वो तभी चल सकती है, जब यहाँ से मचलिया जाएंगी इदर. इसके बाद, both pelagic fish which live near the surface. दो प्रकार की मचलियों की बात की गई है, एक है pelagic fish, pelagic fish मतलब जो surface के पास रहती है, यह आप यह कहें कि बहुत गहरे पानी में नहीं रहती है. और दूसरी fish है, that is dimercial fish, which live near the bottom of the shallow seas, यानि कि जो shallow seas है, shallow मतलब बहुत ज़ादा गहरे तो नहीं है, लेकिन उनके यह deep में रही, यह surface पे नहीं है, they are deep sea fish. The chief fish caught is cod, जो मुख्य तहब पे fish यहाँ पर पगड़ी जाती है, वो है cod, जिसको या तो fresh consume कर सकते हैं, या dried, salted, smoked, canned और packed in ice for export to mainland America, Central and South America and Southern Europe. मतलब किसी भी तरी को consume करा जा सकता है, या फिर उसको export भी कर सकते हैं, Central America में करेंगे, है ना, और आपका South America में करेंगे, Southern Europe में करेंगे, हर जागे उसका export हो सकता है. साथी साथ जो इसकी liver का oil होता है, that is cod liver oil, ये भी export किया जाता है, है ना, cod liver oil का आपने देखा होगा, कि उसकी कुछ tablets मिलती है, गोलियां सी मिलती है, that is cod liver oil, मशली के तेल की गोलियां, उसमें बोला जाता है, कि they are very good for your eyes, है ना, उस चीज़ के उसमें vitamin वगरा काफी जादा ह होता है, फिर कुछ और मशलियां जो यहां पर पकड़ी जाती है, they are haddock, halibut, hake, herring, place, mackerel, ये सारी मशलियां भी यहां पर पकड़ी जाती है, various kinds of fishing craft and techniques are employed to obtain maximum harvest from the sea, यानि कि मशलियां पकड़ने के लिए ये बहुत सारी techniques का, craft का इस्तमाल करते हैं, modern trollers का use किया जा रहा है, trollers basically ऐसे ही specialized boat होती थी जो fishing के लिए use की जाती थी, अब आजकल वो भी थोड़ा सा modern technology से उनमें आ गई है, इसके बाद जो dragging है, वो conical shaped net और drifter से हो रही है, carrying curtain like rectangular nets, operate extensively off the Atlantic coast, तो ये सारे के सारे basically आप कह सकते हैं कि जो nets वगरा का use कर रहे हैं, कैसा जाल use कर रहे हैं, किस से ये radar devices to navigate through the dense fog, avoid collision with icebergs and also maintain contact with their headquarters online, अब ये जब coast से दूर है, और वहाँ पर मैं आपको बताया, आपको याद रखना है कि वहाँ पर क्या होता है, बहुत जादा dense fog, गहरा कोरा होता है, घना कोरा, तो अब उस घने कोरे में चलने के लिए इनको क्या चाहिए, एक तो इनको radar चाहि ये, है ना, तो उससे एक तो fog से ये बच सकते है, दूसरा जो icebergs वगरा है, icebergs वगरा मतलब जो बड़े-बड़े ice के टूडे आपके water body में होते हैं, उनसे भी बचना है, और साथी साथ जो है वो अपने headquarters के साथ contact भी रखना है, क्योंकि इनके headquarters वगरा land में होंगे तो उनस से भी contact इनको रखना है, तो इसके लिए लोग radio और radar devices का use करते हैं, जो offshore fishermen है, they also use traps, lines and nets to catch crabs, lobsters and shrimps for home consumption and increasingly for export, तो ये सिर्फ और सिर्फ मचलिया ही नहीं पकड़ते, कभी आपने ऐसा जो है वो national geographic channel में या जो आपका discovery वगरा आता है, उसमें दिखाते हैं किस तरीके से लोग boat में जाते हैं, offshore जाते हैं, वहाँ पर से crab, lobsters ये सब चीज़े जो है वो पकड़के लाते हैं, further inland की अगर हम बात करें तो lakes और rivers में, जैसे कि St. Lawrence और जो great lakes हैं, वहाँ पर कुछ fresh water fish भी पाई जाती है, जैसे कि salmon, trout, eel, sturgeons, ये से, newfoundland में और along the Atlantic coast अगर हम बात करें तो बह Grand Banks fishing industry, Grand Banks fishing industry का ये headquarter, that is St. Jones, it also had interest in sealing and wailing, but these have declined, यनि कि पहले वहाँ पर seals जो होती थी, seal और wails बगरा जो होती थी, उसका भी ये लोग ये पकड़ने बगर रहा काम करते थे, लेकिन धीमे-धीमे वो चीज़ें अब कम हो रही हैं, in the fishing ports of Halifax and Yarmouth in Nova Scotia and New England, ports are processing plants that cut, clean, salt, pack, and preserve fishes for disposal by refrigerated boats, trains or trucks to all parts of the continent, तो basically हो क्या रहा है कि मचली पगड़ने का जो main काम हो रहा है, वो आपका कहां पर हो रहा है, जो ये St. Jones वारा port है वहाँ पर, उसके बाद जो उसको process करने का काम है, कि सफाई करनी है, उसको pack करना है, preserve करना है, वो सारा का सारा काम आपके Nova Scotia और New England क जो ports हैं वहाँ पर हो रहा है, और उसके बाद फिर उसको क्या करेंगे, preserve वगरा करके, pack वगरा करके, refrigerated boats, trains या ट्रक के थूरू, continent के अलग-अलग इससे मैं पहुचाएंगे, बेस मतलब जहां पर यह बड़े-बड़े जो ट्रॉलर वगरा हैं, वो खड़े रहते हैं, यहां कि वहाँ पर एक तरही किसे बहुत बड़ा, आप कह सकते हैं, पोर्ट बन गया है, तो वहाँ पर यह ट्रॉलर वगरा रहते हैं, तो उनका यह बेस है, अब modern ट्रॉलर जो है, may well cost anything around a million dollars, and have men stay on board in floating factories, far out at sea for days and even weeks, यहां कि आजकल को जो modern ट्रॉलर है, वो थोड़ा सा महंगे भी है, एक million dollar के आजपास है, लेकि उनमें facilities जादा है, उसमें क्या है कि लोग जो है, far out at sea, मतलब समुदर में जो है, बहुत दिनों तक या हफतों तक भी रह सकते है, fishing in this part of the world is highly specialized and very efficient, तो यहां पर जो fishing हो रही है, वो काफी जादा specialized है, और बहुत efficient तरीके से हो रही है, in fact, over fishing is a growing problem, over fishing हो रही है, मतलब जितनी fishing होनी चाहिए, उससे जादा fishing हो रही है, जो यह एक problem है, अब इसी को लेकर जो United States की government है और कुछ international fishing bodies है, they are now contemplating strict measures in fish conservation, वो fish की conservation को लेकर कुछ strict measures या कुछ कड़े कदम उठा रहे है, if this major source of protein food is to be sustained for regular supply in the years to come, क्योंकि obviously बात है, अगर over fishing होगी, तो क्या होगा, over exploration किसी भी resource का होता है, तो वो क्या होता है, deplete होता है, खतम हो जाता है, तो similarly fishing के case में भी यह होगा, कि अगर जादा over fishing की तो इसलिए अगर हम चाहते हैं कि यह जो इस area का major source है, किसका protein food का, क्योंकि यहाँ पर अभी हम देखते है, थोड़ा सा आगे लिखा जाएगा, कि यहाँ पर आपको meat वगरा नहीं मिलेगा, क्यों? क्योंकि देखिए, यह चीज़ा अब आप थोड़ा सा I think connect कर पा रहे हों क्यों नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर cultivation बहुत ही कम है, नेचरल वेजटेशन में में देख लिया, या तो coniferous forest है, या फिर जो नीचे वाले इलाके हैं, वहाँ पर deciduous forest है, तो grass वगरा है का तो नाम हमने कहीं लिया ही नहीं, और cattle को आप coniferous trees के पत्ते तो खिलाएंगे नह इसलिए अगर हम यह चाहते हैं कि यह जो source है, प्रोटीन का, वो लंबे समय तक चलता रहे, उसकी regular supply आने वाले सालों में होती रहे, तो fish की conservation जो है, वो करनी पड़ेगी, इसी को लेकर international fishing bodies ने और United States की government ने कुछ कड़े कदम उठाने की बात की है, तो यह तो पुरी की पु Pacific surrounding the islands of Japan is another major fishing area of the world, जो नौर्थ पैसिफिक वेस्ट जो है, मतलब जो नौर्थ वेस्ट पैसिफिक, मतलब जो Pacific Ocean का नौर्थ वेस्ट पार है, जहां पर जपान का island लगता है, वो एक और major fishing area है, वोर्ड का, nowhere else in the world are there so many people engaged in fishing as in this part of the Northwest Pacific, यहां कि दुनिया में कहीं पर भी ऐसा जहां पर इतने सारे लोग इस fishing की activity से जुड़े हुए है, जितने यहां पर है, कहां पर Northwest Pacific वाले रीजन में, यानि कि जपान वाले रीजन में, इसके बाद the mountainous nature of Japan and parts of the mainland eastern Asia have driven many to sea का livelihood from the sea, यानि कि यहां पर एक तो क्या है कि mountainous nature है, जपान में बहुत सारे mountains वग रहा है, और क्या करा है कि लोगों को यहां पर मजबूर करा है, एक तरीके साब कह सकते हैं कि अपनी आजिविका उनको समुद्र से ही कमानी पड़ेगी, दूसरी बात scarcity of meat, मैंने बताया वहां पर pasture नहीं है, there is a little pasture in Japan for livestock farming of any kind, और pastures अगर नहीं है, खेत अगर नहीं है, घास के मैदान न principle item of diet and the chief protein food of the Japanese and the Chinese as well, तो जैपनीज और चाइनीज जो है, वो मचली को जादा खाते हैं, हलाकि आपने चाइनीज के वारे में तो खेर news वगरा मैं देखा होगा, या आपने ऐसे वीडियो वगरा देखे होगा कि वो तो सब कुछ खालते हैं, है ना, वो तो पता नहीं क्या canned or preserved for export to neighboring countries, तो खुद तो consumption करी रहे हैं, साथी साथ यहाँ पर इतना जादा production हो रहा है कि यह उसको neighboring countries में भी export करते हैं, चाहे canned में टाल के करें, चाहे preserve करके करें, जो भी है, उनकी टेकनीक है, तो यह जो जैपनीज है, यह बहुत जादा, आप कह सकते हैं, एडवांस नहीं जाने दे रहे हैं, जो फिश का waste है, जो फिश का meal है, जो seaweed है, उसको भी अपने farms में fertilizer की तौर पर use कर रहे है, जपान is one of the few countries that has taken to seaweed cultivation, यहाँ पर seaweed cultivation भी हो रहा है, coastal farms that are submerged in water grow weeds for sale as fertilizers, chemical ingredients and even as food, तो जो coastal farms है, जो basically पानी के अंदर डूबे होए हैं, वहाँ पर कुछ weeds बग हैं, जिनका use या तो fertilizer के तौर पर किया जाएगा, या फिर किसी chemical ingredient के तौर पर और या फिर food के तौर पर, another interesting aspect of Japan's fishing is pearl culture, pearl मतलब मोती, यह लोग मोती का भी जो है वो कर रहे हैं कि मोती भी निकाल के ला रहे हैं, अब देखें कैसे, जो south Japan है, उसके जो divers वगरा है, divers वगरा मत काफी नीचे तक जा रहे है, dive down कर रहे है, and bring to the surface, और surface पर वो क्या लेकर आ रहे है, shellfish, जिसको pearl oysters भोला जाता है, और उससे वो highly priced pearl जो होगा, उसको extract करेंगे, जिसको ornament के तौर पर बेचा जाएगा, pearl is nothing but the moti, जो आपको बताया है कि moti का यह क्या कर रहे है, निकाल रहे है moti का भी यह लोग culture कर रहे है, culture करना मतब basically आप कह सकते हैं कि उसको लेकर यह लोग trade वगरा कर रहे है, यह activity कर रहे है, the lining of the oyster shells, जिसको mother of pearl बोलते है, is used for the manufacture of pearl buttons and other decorative articles, तो जो oyster होता है, उसके जो बाहर की lining होती है, जिसको mother of pearl बोलते है, उसको भी यह pearl button और कुछ और decorative articles बनान difficult to obtain in large numbers, क्योंकि जो oyster होगा, उसके अंदर pearl होता है, है ना, तो उस oyster के अंदर जो pearl है, वो natural pearl मिलना बहुत जादा आसान नहीं है, large numbers में वो आसानी से नहीं मिलता, तो इसलिए Japanese ने क्या करना शुरू किया है, मैं फिर से कह रहा हूँ, देखे, technology देखेगा इनकी, और हर Japanese have begin to breed the young oysters, इन्होंने young oysters को breed करना शुरू कर दिया है, उससे ही का करते है, by injecting tiny seeds into them, यह उसमें tiny seeds inject करते हैं, and oysters are made to secrete the pearl material, और जो है वो pearl को secrete करते हैं, तो which accumulates to form the cultured pearls, these are collected and exported, तो इस तरीके से यह पूरा का पूरा परल का जो व्यापार है, जो मोती का व्यापार है, वो कर इसके बाद, जो Japanese interest in fishing is not confined to their own territorial waters, they venture far and wide into the Arctic, Antarctic and Atlantic waters, देखे, यहाँ पर मैं आपको याद आएगा जो मैंने पीछे आपको जपान माक कराया था, कि जपान सर्फ और सर्फ अपने ही territorial water में, या अपने ही देश के पास जो है वो fishing नहीं कर रहा है, बलकि वो बहुत दूर तक ज ocean में जाता है, Antarctic में जा रहा है, Atlantic में जा रहा है, हर जगे जाके वो fishing कर रहा है, large wailing fleet जो है, they complete with processing plants and experienced crew, stay out in the open seas and return only, occasionally for refueling या फिर replenishment of fresh provisions, जो ये wailing fleets वगेरा है, वो काफी जादा advanced है, उनमें processing plants है, उनका जो crew staff है, वो काफी जादा experienced है, वो open seas में, यानि कि खुले समुद में, वो काफी दिनों तक रह सकता है, और refueling के लिए या उनको कुछ अगर fresh चीज़ें चाहिए, तो उसके replenishment के लिए वो यहाँ पर आते है, otherwise वो खुले समुदर में ही रहते हैं, तो वहाँ पर उनकी technology आप देखे कितनी जादा advanced है, as a nation, Japan accounts for a sixth of the world's total envelope fish caught, यानि कि इस बड़ा जो fishing nation है, वो जपैन है, हर active participation in international fishing enterprises and her advanced fishing techniques speak well of her relentless drive to make good from the sea what she lacks on land, अब लेंड से तो यह जादा क्या कर पा रहा है, economic activity कर नहीं पा रहा है, और इसकी जो technology है, जो techniques वगरा है, मचली से related, मचली को पकड़ने से लेकर उसके trade तक, वो बहुत जादा advanced है, तो उसकी वज़े से ही लोग क्या कर रहे है, समुदर से ही जादा economic activity कर रहे है, और land के उपर यह जादा निर्वर नहीं है, क्योंकि land से इनको जादा कुछ मिल भी नहीं रहा है, अब ऐसा क्यों हो रहा है, why is this is possible, इसके कुछ यहाँ पर points दिये गए है, पहला है, कि Japan is not well endowed with natural resources, जपान में प अब she has to take to the sea if she want to survive, अब अगर वो survive करना चाहती है, तो उसको क्या करना पड़ेगा, जमीन पर अगर कुछ नहीं मिल रहा है, तो फिर पानी की तरफ कुछ आना पड़ेगा, तो इसलिए वो लोग sea की तरफ को गए, तो इसलिए वो लोग sea की तरफ को गए, तो इसलिए वो traditional occupation of many coastal Japanese, तो इसलिए वो sea की तरफ को गए, और उन्होंने जो fishing वगरा है, उसको एपना एक traditional occupation बना रखा है, पिछले काफी शताब्दियों से, पिछले काफी centuries से, इसके बाद जो continental shelves है, around the islands of the Japan, are rich in plankton, वहाँ पर plankton क्यो है, यह तो कि फिर से वही चीज़ बताई गई है, कि कोराशियो और जो cold ratio, warm कोराशियो और cold ratio current मिल रहे है, उसकी वज़े से वहाँ पर क्या बन रहा है, plankton वगरा काफी ज़ादा है, तो वो एक excellent breeding ground बन जाएगा for all kinds of fish, जैसे कि herring, cod, mackerel, bonitos, salmon, saridin, tuna, as well as crabs, lobster, यह सारी की सारी चीज़े जो है वो आपको आपर मिल जाएगी, क काफी rich area है, यह planton में, और इसी लिए यहाँ पर जादतर क्या हो रहा है, कि fishes वगरा, और साथी साथ, fish की प्रजाती भी बहुत है, साथ में crab, lobster, यह सब भी मिल जाएगा, इसके बाद जो intended coastline है जपान की, that provides sheltered fishing ports, calm waters and safe landing places, ideal for shipping industry, intended coastline का मैं आपको पहले ही बताया, जो continuous नही है, हना थोड़ा सा टूटी-फूटी सी coastline है, तो वहाँ पर क्या हो रहा है, कि हमें एक तो sheltered fishing ports मिल जा रहे है, पानी थोड़ा सा वहाँ पर काम होगा, calm water, बहुत तेज पानी नहीं होगा, and safe landing places, जो की fishing industry के लिए बिलकुल क्या है, ideal conditions है, in Hokkaido, where Laurentian type of climate is too cold for active agriculture, fishing takes first place, तो वहाँ पर वहीं बताया है, आपको कि climate जो है, बहुत ठंडा है, agriculture आप नहीं कर सकते है, बहुत ठंडा climate है, तो इसलिए fishing जो है, वो पहले स्थान पर बनी हुई है, इसके बाद Hackodate and Koshiro के हम बात करना, तो these are the large fishing ports, complete with refrigeration facilities, तो यहाँ पर भी जो refrigerating facilities है, वो बहुत बढ़िय है, साथी साथ, lack of lowlands and pastures mean that only a few animals can be kept to supply meat and other protein food, वही एक तो mountain region जादा है, तो यानि कि lowland कम है, और दूसरा pastures भी नहीं है, यानि कि घास के मैदान जो है, वो भी नहीं है, अब वो चीज़ नहीं है, तो फिर वो animals भी जादा नहीं रख सकते हैं, और कम animals होंगे, इसका मतलब meat और other protein food की क्या हो जाएगी, supply कम हो जाएगी, limited हो जाएगी, तो fish in its all varied forms, चाहे वो fresh हो, canned, dried, frozen and in the form of fish के paste, fish sauce, spice, condiments, condiments is nothing but a kind of, आप कह सकते हैं, जैसे chutney आप मान के चलते हैं, ये खाने के उपर आप डालते हैं, तो उससे taste बढ़ता है, तो वो चीज़ जो है, वो इस सब से बनाते हैं, तो these take the place of meat as Japan's primary source of protein food, तो वो meat को उनके पास है नहीं, तो वो इन सब चीज़ों का ही use करते हैं, और अपनी protein की जो जरुवत है, वो ऐसे पूरी करते हैं, अब there is a great demand for it locally, यानि कि fish वगरा की जो demand है, वो locally भी बहुत जादा है, and for export to other asiatic neighbors, which lack the techniques of large scale commercial farming, यानि कि ज इसकी export की demand भी बहुत जादा है, क्यों, क्योंकि वहाँ पर ऐसा हो सकता है, कुछ देश ऐसे हो, जहाँ पर large scale commercial farming करने के लिए technique ना हो, उतनी बढ़िया, तो वो फिर क्या होगा, कि वो यहाँ जापान से मचली वगरा ले ले लेंगे, उसको import कर लेंगे, the Japanese fishermen begin with small fishing boats using nets, traps and lines, तो जो fishing Japan के जो मचवारे थे, जो fishermen थे, उन्होंने पहले कोई शुरुआत में उनके पास कोई बहुत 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 ट्रॉलर नहीं था, हैना कोई बहुत sophisticated technique, technology नहीं थी, पहले वो small fishing boats का use करते थे, सिर्फ वो nets वगरा use करते थे मचली पकड़ने के लिए, अब जैस जैसे जैसे progress होता गया, made in industries, progress made in industries, तो fishing has also become more scientific, aiming at heavy hauls, high returns and economy of time effort and money, जैसे जैसे इसमें progress होता गया in industries में, तो fishing जो है वो और जादा scientific तरीके से होने लगी, अब उनका मकसद क्या है कि उनको जादा से जादा मचली पगड़नी है, ताकि उनका जो समय लग रहा है, जो effort लग है, जो पैसा लग रहा है, उसके बदले में उनको अच्छा economic return भी मिले, दो three quarters of the fishermen practice offshore pelagic fishing, either full time और part time in small boats, most of the commercial deep sea dimmer cell fishing is now highly mechanized, लग भग 3-4 fishermen जो अभी भी है, यानि कि 70-75% जो वहां के अभी भी मचवारे हैं, वो offshore fishing ही कर रहे हैं, offshore मतलब समुद्र के तर्ट से दूर, और व जो है, वो fishing कर रहे हैं, कैसी मचलिया पकड रहे हैं, pelagic fishing, pelagic fishing मतलब आपको बताया, कि जो मचलिया surface पर पाई जाती है, या वो full time कर रहे हैं, या part time कर रहे हैं, और वो भी कैसी small boats में, और लेकिन जो commercial deep sea dimmer cell fishing हो रही है, dimmer cell fishing मतलब जो गहराई पे जाके, जो मचली नीच गहरे में रहती है, उसको लेके आने वाला जो काम है, commercial, वो जादातार अब mechanized कर दिया जा चुका है, मतलब उसके लिए machines का use हो रहा है, वो manually लोगों द्वारा नहीं किया जा रहा है, पावर ट्रॉलर्स and modern refrigeration plants, backed by sound financial organizations, have greatly increased the annual fish yield, तो क्या हुआ है, कि काफी बढ़िया technologies वगरा use है, और refrigeration plants भी है, क्योंकि obvious ही बात है, अगर आप बहुत सारी मचले को पगड़ लेंगे, उसके बाद अगर आपके बाद refrigeration plants नहीं होगा, तो आप तो उसको preserve नहीं कर पाएंगे, और दूसरी चीज़ यह है, कि आप उसको फिर export भी लंबे दूरी तक नहीं कर सक but also a center for marine and fishing research, तो आज की date में वो लोग इतने ज़्यादा advance हो चुके हैं कि वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ फिश का सबसे ज़्यादा production और export ही नहीं हो रहा है, ना कि मतलब फिश का या फिश के साथ साथ और भी जो आपके maritime marine products हैं, जैसे कि lobster, crab, shrimps इन सब का, exporter और producer तो जपान सबसे ज़्यादा है ही है, लेकिन उसके साथ साथ वहाँ पर कुछ marine और fishing के research center वगरा भी खुले हैं, ताकि लोग अगर बाहर से जाएं, तो जाके वहाँ पर पढ़ें, देखें कि किस तरीके से इनोंने small boats से शुरुआत की थी और आज की date में ये largest fishing industry आप कह सकते हैं, largest fishing region of the world बन चुका है, तो I hope की बात आपको समझ में आई होगी, fishing को अगरा थोड़ा से में जादा दी थी, लेकिन ठीक है, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि notes आपको उतने ही हिसाब से बनाने है, general चीजों को लेके बनाने है, कोई बहुत जादा आपको word to word या line to line लिखने की इकी chapter बचा है, उसको भी हम लोग बहुत जल से जल complete कर लेंगे, और वो छोटा से chapter है, I think दो पार्ट में वो बड़े आराम से हो जाएगा, तो content related अगर आपको कोई भी doubt होता है, तो आप हमारा telegram का group, local gs, ups, discussion forum इसको join कर सकते हैं, इसको आपको telegram पर सर्च करेंगे, तो इ ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे course वगरा जो है वो purchase कर सकें, अगर आपको course को access करने में कोई भी technical query आ रही है, तो आप हमसे support.co.co पर संपर कर सकते हैं, या फिर आप अपनी कोई भी बात हम तक social media platforms, facebook, instagram, linkedin या twitter के माध्यम से भी हम तक पहुँचा सकते हैं, तो चलिए मिल अगले lecture में, तब तक के लिए अपना बहुत-बहुत ध्यान रखेगा, please do take care of yourself, thank you, have a nice day, bye-bye.